सब्सक्राइब कीजिए इन्फराटेक यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाएए हमारी लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स इन्फराटेक यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो चली शुरू करते हैं इस बीडियो को लेटस गेट स्टार्टेड इस बीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि कावसाकी ने अपना लेटेस्ट सुपर बाइक लाउंच कर दी है BS6 इंजिन बेजड ये बाइक है जिसका नाम है कावसाकी Z650 कावसाकी Z650 बाइक को BS6 के साथ लाउंच किया गया है फुराने मॉडल के मुकाबले ये बाइक अब काफी महंगी हो गई है यानि नई बाइक की प्राइस में कमपनी ने सीधे 25,000 रुपीज की बड़ोत्री की है कमपनी ने इस बाइक की बुकिंग भी शुरू कर दी है जिसे कमपनी की बेपसाइट या डीलर्शिप से बुक किया जा सकता है बाजार में BS6 कावसाकी Z650 नई बाइक का मुकाबला हारले डेबिटसन स्ट्रीट 750 से होगा BS6 कावसाकी Z650 की प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस 5.94 लेक रुपीज रखी गई है कमपनी ने इसमें पहले वाला 649 CC पेरलल ट्विन इंजन दिया है इसका इंजन 68 HP की पाबर और 64 न्यूटन मीटर का टॉक जनरेट करता है इसमें revised exhaust और air box भी दिया गया है वही पिछले engine के मकाबले इसमें कमपनी ने कोई बदलाव नहीं किया जबकि पहले के मकाबले 1.7 न्यूटन मीटर टॉर्क कम हो गया है BS6 कावसाकी Z650 के design में कमपनी ने काफी बदलाव किये हैं कमपनी ने इसे पहले के मकाबले जादा sharp design में उतारा है नई बाइक में instrument, console, Bluetooth, GPS और smart connectivity फीचर दिये गई हैं वहीं इसमें Dunlop, Sport Max, Road Sport 2, Tyres और 4.3 इंच, full TFT instrument कंट्रॉल दिया गया है बाइक में redesign LED हेडलाइट भी दी गई है हाल ही में कमपनी ने अपनी Ninja 650 को लॉंच किया है कमपनी ने अभी latest 650 को भी लॉंच किया है इस बाइक के एक्सोरूम प्राइज 6.24 लेक रुपीज रखी गई है पावरफुल इंजिन के साथ आ रही नई 2020 Ninja 650 में ट्विन LED हेंड लैंप नया विंड शील्ड स्मार्टफॉन कनेक्टिविटी के साथ डिजीटल इंस्टुमेंट क्लस्टर और अंडर स्कोर एक्सोर्स्ट सिस्टम दिया गया है निंजा 650 को बिशेस रूप से डिजाइन किया गया है इस नई कावरसा की निंजा 650 में 649 CC का इंजन, 4-stroke parallel twin इंजन और 6-speed transmission दिया गया है इसका फ्यूल इंजेक्टिट सिस्टम वाला इंजन 8000 RPM पर 68 HP की पाबर और 6700 RPM पर 64 HP की पाबर जनरेट करता है इसमें वाल्ब सिस्टम DOHC 8 वाल्ब्स हैं बाइक का ground clearance 130 mm है, fuel tank capacity 15 liter और wheelbase 1410 mm है बाइक में Dunlop Sport Max Road Sport Tire 2 Tires का यूज किया गया है तो कावा साकी ने ये दो latest bike launch करी हैं एक है कावा साकी Z 650 और दूसरी कावा साकी निंजा 650 तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही उम्मेद करते हैं आपको इस वीडियो समझ में आ गया होगा अगर future में आप इसी टाइप की और वीडियो दिखना चाहते हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए